siwan जिले के मैरवा थाना क्षेत्र के तीतरा गांव में शौच करने जा रही महिला का बिजली का करंट लगने से उसकी मौत हो गई। खेत में बेसुध हालत में गिरी महिला को आनन फानन में स्थानीय ग्रामीणों की सहायता से siwan सदर अस्पताल में भर्ती कराया गया, जहां चिकित्सकों ने उसे मृत घोषित कर दिया। पुलिस ने शव को कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया। परिजनों को मौत की सूचना मिलने पर चीख पुकार मच गया। इधर आक्रोशित ग्रामीणों ने बिजली विभाग पर लापरवाही का आरोप लगाते हुए कहा कि एक ही स्थान पर दो सालों में बिजली के करंट से दो लोगों ने जान गंवा दिया है। इसके बाद भी बिजली विभाग सुधार नहीं करा रहा है। बिजली की जर्जर तार तथा कुव्यवस्था होने के कारण आए दिन दुर्घटना होती रहती है। मृतका चंदन शाह की 35 वर्षीय पत्नी सरिता देवी है। मौत की घटना के बाद गांव में मातमी सन्नाटा पसरा हुआ है। समाज सेवी श्रीनिवास यादव व स्थानीय मुखिया प्रशासन से मुआवजे की मांग कर रहे थे। घटना के संबंध में बताया जाता है कि मृतका खेतों के तरफ शौच के लिए गई थी, तभी रास्ते में बिजली के ट्रांसफार्मर के समीप बिजली का तार टूटकर खेतों में गिरा था। घास के अंदर बिजली का तार होने के कारण महिला को तार नहीं दिखा। तार पैर के संपर्क में आने से वह गिर गई। काफी देर तक जब महिला घर नहीं लौटी तो घर वालों ने खेतों की तरफ जाकर देखा कि महिला गिरी हुई है। बिजली विभाग से बिजली कटवाकर महिला को उठाया गया, तब तक उसकी मौत हो चुकी थी।